अक्सर ये देखा गया है कि रासायनिक खेती करने से हमारे खेत बेकार होते जा रहे हैं और घर में ही कई बीमारियां हो रही हैं। खुद जाने अनजाने में रासायनिक दवाएं छिड़कते हुए इसका सेवन कर लेते हैं, जिससे हम बीमार और थके थके महसूस करते हैं।
इसके बारे में थोड़ा सा प्रकृति के साथ जुड़ने में कुछ घरेलू दिक्कतें आई थी एक बार रसायन केमिकल खेती की वजह से। और रसायन केमिकल खेती करने में पूरा दिन किसान जहर में रहता है तो उसको दिक्कतें तो होती हैं, थका रहता है। उससे पहले मैं पूरी केमिकल खेती करता था, केमिकल भी ज़्यादा डालता था। गांव में सबसे ज़्यादा शायद मैं ही डालता था रसायन केमिकल। कॉटन की बेल्ट है हमारी। और उसके बाद फिर मन बनाया भी ये नहीं करना चाहिए इसे जहरीली खेती। रसायन केमिकल आधारित खेती करोगे तो पशु पक्षी जीव जंतु सब बीमार हो रहे हैं।
सूरजमल जी पहले सिर्फ रासायनिक खेती ही किया करते थे, पर जब से इन्हें इसके नुकसान के बारे में पता चला तब से सूरजमल जी बस जैविक खेती ही करते हैं।
खेती में लाभ ऐसा शुरू के दिनों में पूरी गाइडलाइन नहीं थी मेरे पास, अपने ही अनुभव पे लगा था, सुनी सुनाई बातों पे। शुरू में दिक्कतें आई, इसकी गाइडलाइन नहीं थी प्रॉपर, तो शुरू में दिक्कतें आई, उत्पादन कम हुआ, नुकसान हुआ खेत में। लेकिन झुकने के लिए मैं तैयार नहीं था कतई इसमें। रसायन केमिकल कम से कम डालें अपने खेत में, चाहे भले ही पूरी जैविक खेती ना करें, लेकिन केमिकल को जितना कम डालेगा उतना ही ज़्यादा आपका उत्पादन बढ़ता जाएगा आने वाले समय में।
बरवाला Hisar के Surajmal Puniya जी जैविक खेती करते हैं।
ऑर्गेनिक के कई फार्मूले हैं, देसी गोबर की खाद डालो या पंचगव्य डालो, हर पानी के साथ पंचगव्य एक चीज़ सिंपल सा फार्मूला है, 4-5 दिन में तैयार हो जाता है, वो ज़रूर डालें पानी के साथ। इसमें थकान नहीं रहती, इसमें उमंग रहती है, मन में उत्साह रहता है।
जैविक खेती करके इन्हें मन की शांति महसूस होती है।
मन बनाया फिर ऑर्गेनिक खेती करनी चाहिए। तब के बाद मैं थोड़ा थोड़ा आधा एकड़ से शुरुआत की थी पहले साल, फिर अगले साल 2 एकड़ में, फिर उससे बढ़ता बढ़ता ऐसे 12 एकड़ तक लेके गया। इसके उत्पाद जो खाते हैं, फल सब्जियां अनाज जो भी ले रहे हैं, दालें ले रहे हैं, सभी में खाने का टेस्ट ही अलग है, स्वाद अच्छा है, मन खुश होता है खाने से। बाकी इस खेती के करने में खुशी महसूस होती है।
खेत खुशहाल तो किसान खुशहाल।